Hello dear students, welcome to DJ nath creation. So आज हम करने वाले हैं एक्सरसाइज 3.3 का नंबर 2। हम पहले ही दूसरे जो नंबर्स थे आगे के प्रीवियस नंबर्स हम डिस्कस कर चुके हैं। सो, उससे पहले मैं बता दूं, हमारे यहाँ मंडे थर्सडे मैथ्स पढ़ाया जाता है, Wednesday and Saturday English, Friday and Tuesday science पढ़ाया जाता है। एंड आफ्टर ऑल एंड हमारे यहाँ पर मैथ्स हमारे चैनल पर रेगुलरली अपलोड किया जाता है। उसके साथ जो साइंस एंड इंग्लिश है वो स्पेसिफिक डेज में ही अपलोड किया जाता है एंड मैथ्स रेगुलरली अपलोड किया जाता है। एंड अगर कोई भी डाउट है तो comment section में कमेंट कर सकते हो, हम बहुत ही जल्द उसका प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन निकालने का कोशिश करेंगे। ओके, तो अभी बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट नंबर की तरफ जो कि है एक्सरसाइज 3.3 नंबर 2। तो देखो बच्चों, ये काफ़ी इजी है, यहाँ पर कुछ भी डिफ़िकल्ट नहीं है। क्या बोला गया है देखो ना, what we have to do, let me take some space. Okay, तो देखो यहाँ पर हमें जो दिया गया है जो नंबर, तो वो हमें पूछा क्या है हमसे, क्या ये जो नंबर है 4 एंड 8 से डिविजिबल है, वो भी किससे, देखो डिविजिबिलिटी टेस्ट करना है, हमें चेक करना है क्या ये नंबर 4 से एंड 8 से डिविजिबल है विदाउट डिवाइड का रूल किए बिना, विदाउट डिवाइडिंग। ओके, तो विदाउट डिवाइडिंग वाला कब होता है ना, एक बड़ा नंबर होने से होता है, क्योंकि देखो धीरे धीरे आगे मैं बताऊंगा। तो डिविजिबिलिटी रूल के हिसाब से हमें 4 एंड 8 का डिविजिबिलिटी कौन कौन सा नंबर डिविजिबल है ये हमें निकालना है। तो सबसे पहले 572, तो हमें पता है डिविजिबिलिटी अगर 4 के साथ चेक करना है तो लास्ट का दो ही डिजिट हमें लेना है। तो अगर लास्ट का दो डिजिट लेना है, क्या 4 के टेबल में 72 है? तो देखो क्या ये 4 से डिवाइड होगा, 4 1 जो 4 कितना बचा 32, 4 8 जा कितना 32, तो ये तो 4 से तो डिवाइड हो जा रहा है। ओके, चलो हम इसे क्या देख लिए, 4 से ये नंबर डिवाइड हो जा रहा है, rectified. Okay, next correct, next number 8 divide से, हाँ, 8 से डिवाइड होता है कि नहीं हमें चेक करना है। सो 572 क्या ये 8 से डिवाइड होता है? सो देखो जब भी हम 8 से डिवाइड करेंगे हमें लास्ट का 3 डिजिट लेंगे, तो लास्ट का 3 डिजिट यहाँ पर तो दिया गया ही 3 डिजिट है, सो हम पूरा नंबर लेंगे 8, 572 is divisible by 8। So 57 से छोटा नंबर क्या है ना, देखो 8 का टेबल में हमें चेक करना है अभी कि 57 से छोटा नंबर कौन सा है। देखो 8 6 जा कितना 48, 8 7 जा कितना है 56, 7 8 जा 56, तो क्या आ रहा है 57 से छोटा नंबर हमें मिल गया। तो यहाँ पर क्या हो गया 12, सो, यहाँ पर ट्वेल्व जो दिया गया है तो यहाँ पर ये क्या हो गया कि ये वाला ट्वेल्व एट का डबल मतलब ट्वेल्व नहीं है सिक्सटीन है। तो ये four five hundred seventy two जो है वो फोर से डिवाइड हो रहा है बट एट से डिवाइड नहीं हो रहा है। हमें यहाँ पर पूछा गया था यूजिंग डिविजिबिलिटी टेस्ट डिटरमाइन कर रहा करना है कौन सा फॉलोइंग नंबर जो फोर से डिवाइड हो रहा है एंड एट से डिवाइड हो रहा है। सो, हमें ये रिजल्ट देखने को मिला five hundred seventy two is divisible by four but but not with eight but not with eight. Next B number की तरफ बढ़ते हैं। Seven two six three five two क्या ये डिविजिबल बाय फोर है? तो फोर से डिवाइड करने के लिए हमें क्या करना है, लास्ट का दो डिजिट लेना है। तो लास्ट का दो डिजिट क्या है, fifty two, fifty two four, four one जा फोर, बचा कितना, फाइव से फोर वन ट्वेल्व, फोर थ्री जा ट्वेल्व। ओके, तो फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो ये फोर से डिवाइड हो रहा है। नेक्स्ट, तो ये हम लोग का क्या है, एब्सोल्युटली करेक्ट है, ये फोर से डिवाइड होगा। क्या ये एट से डिवाइड होगा? तो एट से डिविजिबिलिटी चेक करने के लिए हमें क्या करना है, लास्ट का थ्री डिजिट लेना है, three hundred fifty two. So three hundred fifty two divisible by eight. Okay, three hundred fifty two divisible by eight, तो एट फोर जा देखो कितना है ना, थर्टी टू बच्चों। तो फाइव से टू गया तो कितना, थ्री, एंड यहाँ पर कितना आया है, ये जो रिमाइंडर रहेगा वो नीचे ले आएंगे टू, तो एट फोर जा थर्टी टू, ये एट से भी डिवाइड हो रहा है। तो हेंस हमें कंक्लूजन में क्या मिल गया कि hence seven two six three five two is divisible by four and divisible by eight. Hence seven two six three five two is divisible by four and eight. Okay, ये हमारा है कंक्लूजन। ओके, नेक्स्ट बच्चों सी नंबर देखते हैं। देखो काफ़ी इजी है, अगर कहीं पर कुछ भी डाउट्स ना समझ में नहीं आ रहा है तो comment section में कमेंट कर सकते हो। नेक्स्ट फाइव फाइव ज़ीरो ज़ीरो, क्या ये डिविजिबल बाय फोर है? तो लास्ट दो डिजिट क्या है, जीरो है, तो ऑफ कोर्स ये फोर से डिवाइड हो जाएगा। जीरो जीरो फोर जीरो जा जीरो, ये वाला जीरो को उतारे फोर जीरो जा जीरो, देयरफॉर ये फोर से डिवाइड हो रहा है। नेक्स्ट हमें चेक करना है क्या ये एट से डिविजिबल है।
तो एट के लिए हमें क्या लेना है, तीन डिजिट लेना है, लास्ट का थ्री डिजिट लेना है। तो लास्ट का थ्री डिजिट कितना है, फाइव हंड्रेड एंड एट। तो डिविजिबल बाय एट करेंगे तो फाइव हंड्रेड से छोटा कौन सा है, अगर हम देखेंगे फाइव हंड्रेड से छोटा कौन सा है और फिफ्टी से, क्योंकि हमें फर्स्ट दो डिजिट लेना है, तो देखो एट फाइव जा कितना, फोर्टी, एट सिक्स जा फोर्टी एट, तो एट सिक्स जा फोर्टी एट, टू जीरो, एट का टेबल में तो ट्वेंटी नहीं है, एट टू जा सिक्सटीन, तो ये एट से डिविजिबल नहीं होगा। देयरफॉर हेंस, तो हमें कंक्लूजन में क्या मिला, हमें ये कंक्लूजन मिला hence five thousand five hundred is divisible by four but not with eight. Five thousand five hundred divisible by four but not with eight, हमें ये देखने को मिला। नेक्स्ट डी नंबर सिक्स थाउजेंड, तो ये काफ़ी इजी है। देखो जब जीरो रहता है ना तो जीरो से कोई भी नंबर डिवाइड हो जाता है, जीरो से ना कोई भी नंबर, देखो बेटा याद रखना कि जीरो से कोई भी नंबर डिवाइड हो जाता है, तो ये याद रखना। तो लास्ट का फोर से अगर डिवाइड करना है तो हमें लास्ट का दो डिजिट लेना है, तो जीरो है तो ये जीरो डिवाइड हो जाएगा। इवन डिवीजन बाय एट भी करेंगे तो लास्ट का थ्री डिजिट लेंगे तो यहाँ पर भी जीरो है। सो यहाँ पर भी तीन जीरो होने के कारण क्या होता है, जीरो बोला क्या बोला बेटा अभी जस्ट कि कोई भी नंबर अगर जीरो से डिवाइड कर रहे हैं तो ईजीली डिवाइड हो जाएगा, तो ये एट से भी डिवाइड हो जाएगा। तो हमें ये कंक्लूजन मिला, hence it is divisible by four and eight. Next देखो बच्चों, ई नंबर का वन टू वन फाइव नाइन, क्या ये डिविजिबल होगा फोर के साथ, फिफ्टी नाइन। तो फिफ्टी नाइन को देखो, फोर वन जा फोर बचा वन नाइन, तो ये तो नाइनटीन आ गया, फोर का टेबल में नाइनटीन नहीं है, देयरफॉर ये फोर से डिवाइड नहीं होगा। सो, क्या ये एट से होगा, उसके लिए लास्ट का तीन डिजिट लेंगे तो one fifty nine divisible by eight, eight two जा सिक्सटीन, यहाँ पर तो कम दिया, एट वन जा एट ले लेंगे, फिफ्टीन से एट गया तो कितना बताऊँ, सेवन, तो एट नाइन जा सेवेंटी टू है, सेवेंटी नाइन नहीं है तो ये एट से भी डिविजिबल नहीं होगा। तो हेंस हमें कंक्लूजन क्या मिला, hence it is not divisible by four and eight, hence it is not divisible by four and eight. Okay, next F one four five six zero, क्या ये डिविजिबल होगा फोर के साथ, लास्ट का दो डिजिट लेंगे फोर वन जा फोर, टू ज़ीरो, फोर फाइव जा ट्वेंटी। तो ये तो हो गया डिवाइड, ये तो फोर से डिवाइड हो गया। तो हम बोलेंगे yes it is divisible by four. क्या ये डिविजिबल बाय एट होगा? तो लास्ट का तीन डिजिट लेंगे, फाइव सिक्सटी। क्या ये डिविजिबल होगा एट के साथ? तो देखो एट सेवन जा fifty six zero zero, eight zero जा जीरो, तो कितना आया seventy. Yes one four five six zero is divisible by four and eight. Next G two one zero eight four, क्या ये फोर से डिवाइड होगा? यस, देखो फोर टू जा एट, फोर वन जा फोर, तो ये फोर से डिवाइड हो गया। क्या ये डिविजिबल बाय एट होगा? तो ये चेक करते हैं। तो लास्ट का जीरो एट फोर है, तो देखो जीरो एट फोर और एट, तो एट वन जा एट, बचा कितना फोर। तो अभी तो ये तो कट नहीं रहा है, तो हेंस इट इज डिविजिबल. तो हमें ये कंक्लूजन में क्या देखने को मिला, hence it is divisible by four but not with eight. Next J two one five zero, क्या ये फोर से डिवाइड होगा? तो देखो लास्ट का दो डिजिट लेंगे, फोर वन जा फोर, फाइव से फोर गया तो वन, ये जीरो नीचे उतारे टेन, फोर टू जा एट, तो बचा टू, तो ये हमारा तो डिवाइड नहीं हो रहा है। सो हेंस इट इज़, हमें क्या देखने को मिला, hence it is not divisible by four. क्या ये एट से डिवाइड होगा? टू वन फाइव ज़ीरो, हमें लास्ट का तीन डिजिट लेना है, ओके, तो वन फिफ्टी बाई एट, तो देखो एट, एट टू जा सिक्सटीन, एट वन जा एट, सेवन ज़ीरो, तो एट का टेबल में तो सेवेंटी नहीं है, तो ये एट से भी डिवाइड नहीं होगा। तो hence it is not divisible with four and eight. ये हमें मिला conclusion. H three one seven nine five zero seven two, क्या ये फोर से डिवाइड होगा? तो लास्ट का दो डिजिट लेंगे सेवेंटी टू, फोर वन जा फोर, बचा कितना थ्री टू, तो फोर के टेबल में थर्टी टू है, फोर एट जा थर्टी टू, तो ये तो फोर से डिवाइड हो रहा है। तो हमें ये देखने को मिला कि ये फोर से डिवाइड हो रहा है। क्या एट से डिवाइड हो रहा है? चेक करते हैं। लास्ट तीन डिजिट लेंगे जीरो सेवेंटी टू, तो यस ऑब्वियसली एट के टेबल में तो सेवेंटी टू है, एट नाइन जा सेवेंटी टू, देयरफॉर हेंस हमें ये जानने को मिला it is divisible by four and divisible by eight, ये दोनों से ही डिवाइड हो रहा है। Last number one seven zero zero, क्या ये डिविजिबल बाय फोर होगा? तो मैं क्या बोला था, अगर लास्ट, क्योंकि हमें फोर से करना है तो यहाँ पर दो ही डिजिट क्या है, जीरो है, एंड मैं क्या बोला था, कोई भी नंबर हम जीरो से इजीली डिवाइड कर सकते हैं किसी भी नंबर के साथ, therefore it is divisible by four. क्या ये एट से होगा? उसके लिए हमें डिवाइड करके निकालना है।
एट एट जा एट एट जा सिक्सटी फोर, एट नाइन जा सेवेंटी टू, सो यहाँ पर हमारा कितना बचा सिक्स जीरो सिक्सटी आ गया। तो देखो ये एट से नहीं होगा, तो हेंस हमें क्या कंक्लूजन मिला, it is divisible by four but not with eight. Okay, I hope you understood. अगर कहीं पर कुछ भी डाउट्स है ना बच्चों तो comment section पर कमेंट कर सकते हो, I will help you to resolve your doubts. तो आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट क्लास मिलते हैं एक्सरसाइज 3.3 का नंबर 3 के साथ। And don't forget to subscribe our channel dear students.